स्वागत और अभिनंदन। मैं समस्त श्रोताओं और दर्शकों का पुनः अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ और ये जानकारी मैं आपको ऐसी देने जा रहा हूँ जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। ये जानकारी है जुड़ी हुई। कुछ लोग कहते हैं कि इस्लाम मोहम्मद साहब के बाद चला है, लेकिन मेरी जानकारी के आधार पर सनातन धर्म के तथ्यों पर जो जानकारी मुझे प्राप्त हुई है वो ये कहती है कि इस मुसलमान पहले भी थे, मोहम्मद पैगंबर मोहम्मद के जन्म से पहले भी मुसलमान थे, लेकिन और इनका जो उद्गम हुआ है ना, जो मुसलमान लोगों जो हैं या इस्लाम से जुड़े हुए जो लोग हैं उनको कुछ और नाम से जाना जाता था। जी हाँ, सनातन संस्कृति कहती है कि आज जिनको हम लोग मुसलमान के नाम से जानते हैं वो सनातन धर्म में म्लेच्छ नाम से जाने जाते थे। जो म्लेच्छ लोगों की संख्या बढ़ती चली गई और जिनको हमने अपने देश से, संस्कृति से बहिष्कृत कर दिया, ऐसा समुदाय, ऐसे लोग कबीलाई जीवन जीने लगे। एक चीज ध्यान देंगे, पहले मुसलमानों को सनातन संस्कृति के आधार पर यवन कहते थे और पहला आक्रमण कृष्ण के ऊपर मुसलमान ने किया, अर्थात म्लेच्छ काल यवन ने किया, म्लेच्छों की सेना लेकर। वो मुझे ध्यान नहीं आ रहा है कितने म्लेच्छों की सेना लेकर के वो चढ़ा था मथुरा के ऊपर, कृष्ण के ऊपर, जरासंध के कहने पर। वो पहला मुसलमान था, वो पहला आक्रमण किया था। लेकिन इसके पीछे की थ्योरी ये कहना मैं चाह रहा हूँ, बताना चाह रहा हूँ कि ये जो है इस्लाम का जो इतिहास है और सनातन धर्म जिस ओर इशारा कर रहा है तथ्यों पे आधारित, वो ये है कि विश्वामित्र के जो पुत्र थे, पचास पुत्र थे, उन्होंने विश्वामित्र की बात नहीं मानी। विश्वामित्र एक यज्ञ कर रहे थे, उसमें एक लड़का था, उसका नाम मुझे ध्यान नहीं आ रहा है, चाहूँ तो मैं डिटेक्ट कर सकता हूँ लेकिन इस समय फिलहाल नाम ध्यान नहीं आ रहा है। उस लड़के को विश्वामित्र ने गोद ले लिया था और उनके पचास पुत्र उसको अपना भाई मानने को तैयार नहीं थे, उनकी अवज्ञा कर रहे थे, इसलिए विश्वामित्र ने उनको श्राप दे दिया श्राप देने का मतलब एक ऐसा ऑर्डिनेंस पास किया, एक ऐसा जियो पास किया अपने स्तर से, समरथ को नहीं दोष गुसाई कि जाओ तुम म्लेच्छ हो जाओ। म्लेच्छ होने का मतलब है जिनका खान पान, पहनोड़, संस्कृति आर्य धर्म के, सनातन धर्म के विरुद्ध हो, खिलाफ हो, और उन्होंने उनका बहिष्करण कर दिया, निकाल दिया अपनी सोसाइटी से, माने अपने एक है जो क्षेत्र है आर्यव्रत से बाहर कर दिया। तो ये जो यवनों का क्षेत्र है, कांधार नरेश, जहाँ के दुर्योधन की माँ थी, ननिहाल थी, उसके पास में एक यवन देश लगता है, आज उसके लिए कुछ और नाम से जाना जाता है। उसके बाद में यूनान, यूनान को भी यवन कहते थे कि ये यवन है, यूनान के निवासियों को, लेकिन उससे पहले यवन उनको ही बोला गया, काल यवन बोला गया उसके लिए, जो कि म्लेच्छों का सरदार था। इसके बाद हम लोग चलते हैं थोड़ा सा और आगे आते हैं तो विश्वामित्र के बाद में रामचंद्र जी ने जब शूर्पणखा की नाक को कटवाया और बहुत सारे राक्षसों का वध कर दिया, ये उनका वध करने के बाद में सब संहार हो गया, तो वो शूर्पणखा अपने सहायकों के साथ में शुक्राचार्य के पास गए, जो कि असुर गुरु थे, राक्षसों के गुरु थे, और उन्होंने कहा कि अब हम कैसे अपना जीवन सरवाइव करें, कैसे जिएं, क्या करें। तो शुक्राचार्य ने भगवान शंकर की प्रार्थना किया और भगवान शंकर जो कि एक महायोगीश्वर हैं, माँ पार्वती जिनको मुसलमान लोग आदम और हव्वा के नाम से जानते हैं, जैसे कि आदम और हव्वा के माँ बाप का नाम पता नहीं है, उसी प्रकार से शंकर जी के बाप का भी नाम पता नहीं है। तो ये जो शंकर जी से वरदान लिया, वरदान में शंकर जी ने एक शिवलिंग दिया और शूर्पणखा से कहा, शुक्राचार्य से कहा कि इस शिवलिंग को तुम ऐसी जगह गाड़ देना, लगा देना और इसकी पूजा करना जहां पर कोई सनातनी, जहां पर कोई विष्णु का उपासक, मानो कोई वैष्णव इस तक पहुंच ना पाए, जल ना चढ़ा सके। और अगर उसने जिस दिन इस पे जल चढ़ा दिया तो समझ लेना म्लेच्छों का, राक्षसों का, असुरों का समूल नाश हो जाएगा। तो दूर रेगिस्तान में शुक्राचार्य ने दूर रेगिस्तान में उसको शूर्पणखा को लेके गए, बच्चे कुछ राक्षस साथ में गए और वहां पर एक रेगिस्तान में सुरक्षित जगह पर उसको सुरक्षित करके एक गाड़ दिया और वो स्थान कहलाता है कावा। वहां पर पत्थर ही है, एक पत्थर ही है, शिवलिंग ही है, जहाँ पर जो है कोई जल नहीं चढ़ा सकता है, कोई गैर मुस्लिम जा नहीं सकता है, चेकिंग चलती है। तो कहने का अर्थ यह है कि इस मेरा जो उद्देश्य है सनातन भाइयों, वो यह है, मैं मुसलमान भाइयों से भी कहूँगा कि टाइटल समय समय के अनुसार बदलते रहते हैं। जैसे कि आज गिद्ध प्रजाति नहीं है, पहले बानर जाति भी हुआ करती थी, हनुमान जी बानर थे, इस ये एक अलग टॉपिक है, बाली बानर था। जो वन्य प्रांत में रहने वाले जीव थे, पुरुष थे, स्त्री थे, उनको हम लोग जैसे आज आदिवासी कहते हैं, उस समय वो लोग वानर जातियों से भी कोडेड होते थे या उनको पुकारा जाता था। तो इसी प्रकार से पहले मुसलमानों को मिलेच्छ कहते थे। और यह है इसके साथ में जुड़ी हुई कहानी। अब उसी समय शुक्र, क्योंकि शुक्राचार्य जो है नमाज, शुक्राचार्य सॉरी शुक्राचार्य, चूंकि उनका नाम शुक्राचार्य था, तो शुक्रवार को राक्षसों ने शूर्पणखा ने महत्व दिया और महत्व दे करके उस दिन जो है आ, सभी लोग मिलकर प्रार्थना करते हैं, नमाज पढ़ते हैं। ये इसमें एक तथ्य ये जुड़ा हुआ है। एक तथ्य और है कि शूर्पणखा की नाक कटी हुई थी, इसलिए वो हमेशा मुंह ढांक के रहती थी। दूसरा कारण यह है कि रेगिस्तान में बड़ी गर्मी, धूल मिट्टी उड़ती थी, इसलिए भी वहाँ की औरतें मुंह ढक के रहती थीं। तो जो उसके फॉलोअर्स थे, जो उससे जुड़े हुए थे, क्योंकि उसके पास भगवान शंकर का एक ऐसा शिवलिंग था, उससे उसकी प्रसिद्धि हुई और उसके जितने फॉलोअर्स बने, लड़कियां बने, उन सबों ने अपना मुंह ढांकना शुरू कर दिया। तो दो तीन कारण हैं। एक तो यह कारण अपनी सुंदरता को छिपाने के लिए, दूसरा कारण अपनी बदसूरतियत को छिपाने के लिए, तीसरा कारण वहाँ की जलवायु बड़ी गर्म है तो वो उनको डिस्टर्ब ना कर सके, उन्हें परेशान ना कर सके, इसलिए। इस कहानी से बहुत सारे तथ्य जुड़े हुए हैं जो कि मैं समय समय पे बताऊंगा। और मुसलमान कहने का अर्थ है ये हमारे वही भाई हैं जो सनातन धर्म के पतित लोग थे, ये उनका ही रूपांतरण है। उसमें अच्छे भी हैं और बुरे भी हैं, क्योंकि सनातनियों में सब अच्छे थोड़े ही हैं। ठीक इसी प्रकार से मुसलमान में अच्छाई कम है और ऐसे सनातनियों में अच्छे कम हैं, बुराई ज़्यादा होती है। तो कहते हैं कि मट्ठा ज़्यादा होता है, छाछ ज़्यादा होता है, घी तो थोड़ा सा निकलता है, है ना। तो इसी कहानी को मैं आगे सुनाऊंगा फिर किसी दिन, तथ्यों पे आधारित और व्यवहारिक ज्ञान पे आधारित ये ज्ञान आप तक है। ओ।